Hello and welcome friends, हम C language, C plus plus और Java इन सब में एडिशन का प्रोग्राम बना चुके हैं, इवन Java Script में भी बना चुके हैं। अब हम थोड़ा python पे भी आ, करते हैं फोकस। python पे भी तो बना ही चुके हैं, लेकिन ये वीडियो और भी आ, बेहतर है। अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो और भी बेहतर तरीके से python पर काम कर पाएंगे। तो सबसे पहले यहां से python की I D E को मैंने ओपन कर रखा है, देखिए यहां ओपन कर लिया मैंने। यहां पे न्यू फाइल हमें लेनी है, क्लिक करना है इस पे तो न्यू फाइल आ जाएगी। अब यहां पर हमें करना क्या है, एक वेरिएबल बनाना है, a is equal to int, यहां लिखा int। अब यहां पे देंगे इनपुट। इनपुट एक फंक्शन है, int एक वेरिएबल का डेटा टाइप है, ठीक है। अब यहां पे मैं लिखूंगा एंटर अ नंबर, ठीक है, यानी यूजर को दिखाई देगा एंटर अ नंबर स्क्रीन पे, ठीक है। फिर यहां पे दूसरा variable b is equal to int input, और फिर यहां पे क्या देंगे, एंटर the second number, ठीक है। तो मैं लिखता हूं एंटर the second number, ठीक है। तो यहां पे एंटर the second number कर दिया हमने, एंटर प्रेस करेंगे। अब यहां पे क्या करेंगे, c एक वेरिएबल बनाएंगे, c is equal to a plus b, ठीक है, ये हम करेंगे। समझ में आ रहा है, c is equal to a plus b करेंगे, ओके। अब क्या करना है यहाँ पे, यहाँ पे हमें प्रिंट करवाना है, ठीक है। तो यहां लिखेंगे प्रिंट, यहाँ पे प्रिंट फंक्शन का यूज करेंगे और c में ही वो वैल्यू जाके स्टोर होगी, तो c को प्रिंट करवा देंगे सिंपली। चलिए इसको सेव कर लेता हूं और फिर इसको रन करवा के देखेंगे हम। मैं इसको ऐड के नाम से सेव करता हूं, ऐड डॉट पी वाई, ठीक है, और इसको हम सेव करेंगे डेस्कटॉप पे, ओके। तो यहां हमने सेव कर लिया और अब इसको रन करवाने की बारी है, तो इसको रन करवाते हैं। तो यहां देख सकते हैं इंटर और नंबर आ रहा है, बहुत ही इजी है, ठीक है। C language से तो बहुत ही ज्यादा इजी है। और यहाँ पे सेकंड नंबर, तो इंटर प्रेस किया तो यहाँ पे इन दोनों का एडिशन होकर आ चुका है, देख सकते हैं आप। आइए चलिए अब हम देखते हैं कि इसी में हम अगर हमें जो वेरिएबल आपने बनाया है इसमें सिर्फ आप माइनस लगा दीजिए, ठीक है। जैसे ही माइनस लगाएंगे तो ये आप सब्ट्रैक्शन करके दे देगा आपको, ठीक है। तो यहां पे आपने सेव किया और यहां से आप इसको रन करवाइए, तो यहां पे ये रन हो गया। अब यहां पे सपोज कीजिए सिक्स है, ठीक है, सिक्स में से नाइन माइनस करना है, तो आपको पता है कि सिक्स में से नाइन माइनस होगा तो आंसर माइनस में आएगा। तो आइए देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे माइनस थ्री आ चुका है, तो आप देख सकते हैं कि ये कितना इजी है, ओके। आइए चलिए अब फिर एक और बार इसको रन करवाना है, इस बार हम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहां सिर्फ आपको इनटू का साइन लगाना है और ये मल्टीप्लाई करके दे देगा, ठीक है। बहुत इजी है python. यहां से रन मॉड्यूल किया हमने, एंटर अ नंबर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई नंबर इंटर करते हैं एट और सेवन से इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ फिफ्टी सिक्स आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी है, ठीक है। I think कि आपको पसंद भी आएगी ये python.
तो यहाँ पे अब अपॉन का साइन देना है, तो ये डिवाइड भी करके दे देगा हमें। तो यहाँ पे इसको सेव करता हूं मैं। तो चलिए अब डिवाइड करा के देखते हैं कि ये डिवाइड करता है या नहीं। तो यहाँ पे हमने रन कराया, इंटर अ नंबर, तो सेवन है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखिएगा कि आपने इंटीजर लिया है, तो आइए देखते हैं सेवन और इसको थ्री से डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि इंटीजर लेने के बावजूद, जो कि हम C language में या Java में करते हैं, तो ये पॉइंट में रिजल्ट ला करके नहीं देता है हमें, लेकिन यहाँ पे हमने इंट डेटा टाइप लिया है, फिर भी ये पॉइंट में रिजल्ट निकाल करके हमें दे दे रहा है। तो उम्मीद करता हूं कि ये बात आपको आ, समझ में आई होगी कि ये कैसे काम करता है python. नेक्स्ट वीडियो में इसका पूरा एक्सप्लेनेशन और भी चीजें हम लोग जानेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching this video.